पेड़ों के ट्रांसलाट में देरी से यमुना में पहुंचा सीवेज देरी की वजह से रिठाला फेज एक एसटीपी अब तक अपग्रेड ए नहीं। नई दिल्ली पिछले पांच साल से पेड़ों को ट्रांसप्लांट करने की मंजूरी न मिलने की वजह से यमुना में हजारों लीटर सीवेज पहुंचा है। इस देरी की वजह से रिठाला फेज एक एसटीपी सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट को अब तक अपग्रेड नहीं किया जा सका। ये जानकारी एलजी ऑफिस से मिली है। इसके अनुसार दिल्ली सरकार ने प्रोजेक्ट से जुड़ी पेड़ों के ट्रांसप्लांट की मंजूरी में जानबूझकर देरी की। प्रोजेक्ट से जुड़ी फाइल दिल्ली सरकार के पर्यावरण एवं वन मंत्री के पास दो साल तक पड़ी रही। एलजी ऑफिस के अनुसार दिल्ली सरकार इससे पहले भी एम्स रीडेवलपमेंट, आईआईटी, दिल्ली मेट्रो, सेंट्रल विस्य, नैशनल हाईवे और सरकारी कर्मचारियों के रिहायशी फ्लैट से जुड़े प्रोजेक्ट में पेड़ों को ट्रांसप्लांट करने की मंजूरी देने में तीन साल की देरी कर चुकी है। इसके बाद एलजी वीके सक्सेना ने अपनी शक्तियों का इस्तेमाल लगाए आरोप दिल्ली सरकार ने पांच साल एनजीटी की यमुना मॉनिटरिंग एलजी ऑफिस के अनुसार तक नहीं दी इजाजत। कमेटी के दखल के बाद अब मिली है मंजूरी। यह फर्म इस एसटीपी के आधे हिस्से को ऑपरेट करती रही। एक दिसंबर 2019 को फर्म ने अपना ऑपरेशन पीरियड पूरा कर लिया। इसके बाद प्लांट को ऑपरेट करने से मना कर दिया। ऑपरेट करने के लिए उपकरणों के रिपेयर के लिए अठहत्तर लाख का खर्च आ रहा था। डीजेबी ने भी यहां निरीक्षण किया तो पाया गया कि एसटीपी से आ रहा ट्रीटेड पानी मानकों के अनुरूप नहीं है। प्लांट को ऑपरेट करने पर हर महीने करीब 19 लाख रुपए का खर्चा आ रहा है। प्लांट को अपग्रेड होने तक बंद करने का फैसला लिया गया। ये प्रोजेक्ट केंद्र सरकार के यमुना एक्शन प्लान तीन का हिस्सा है किया और फिर दिल्ली सरकार ने इन प्रोजेक्ट से जुड़ी फाइल को क्लियर करवाया। हाल ही में यमुना की उच्चस्तरीय कमेटी की एक मीटिंग में एलजी ने इस पर नाराजगी जाहिर की थी। उन्होंने इस देरी से जुड़े अधिकारियों के खिलाफ एक्शन के निर्देश दिए। एलजी ने दावा किया है कि रिठाला फेज एक एसटीपी जून 2023 में पूरा होगा। रिठाला फेज एक एसटीपी को अपग्रेड करने का काम जून 2018 में एक प्राइवेट फर्म को दिया गया था। ये काम दिसंबर 2021 में पूरा होना था, लेकिन 500 से अधिक पेड़ों को ट्रांसप्लांट करने की दो फाइलों को दिल्ली सरकार ने मंजूरी नहीं दी। इस देरी की वजह से नजफगढ़ और सप्लीमेंट्री ड्रेन के जरिए।